So hello students, welcome back to our channel और आज मैं आपके लिए लेक्या आई हूँ BCOE 141 Principles of Marketing की Important Questions तो students आज का जो वीडियो है हमारा वो हमारा Important Questions के उपर होने वाला है क्योंकि काफी जो students है वो confused है कि हम कहां से पर इन preparation करें क्योंकि काफी ऐसे स्टूडेंटर जो जो जोब अगेरे की वज़े से अपनी preparation जोए वो नहीं कर पाते है और students आप इन वीडियो के थुरू अपनी एजली एक्जाम की preparation आप कर सकते है ठीके कोई भी डाउट से इशू होता है वो आप मुझे comment section में बता सकते है and students अगर आपको इनका hard copy या फिर अगर आपको soft copy इनका चाहिए तो आप मुझे same giver number पर contact कर सकते है and students आपको वीडियो को starting से लेकर end तक देखना है अगर आप चाहो तो आप वीडियो को pause करके या फिर screenshot लेके भी इन notes को आप note-down कर सकते है एक separately आप एक अपना register बना लीजिए आप इनको इसलिए note-down कर सकते है और एक चीज़ और देखो कई पार कि author students जो हमारे इगनी university होती है वो हमारे previous year के जो भी हमारे question paper होते है वहाँ से कुछ questions लेती है ये नि होता कि आपका to the point same question आपका वो आता है exam में आपके words आगे पीछे होते हैं लेकिन बस आपको थोड़ा से समझने कि हमारे question हो क्या बोले है एक तरीके से मेरा कहने का मतलब ये कि आपको question को जो है वो carefully पढ़ना है तो आपको जो answer है वो आपको लिखना होता है तो स्टूडेंट्स अगर आप मेरे चैनल पर नए है या फिर मेरी वीडियो को first time देखने है तो ऐसी यौफ वीडियो को देखने के लिए चैनल को subscribe करना ना बोले और बाल आइकन को बजना ना बोले तो स्टूडेंट्स आज का वीडियो हम लोग start करते हैं सो यहां पर हम आ चुके हैं BCOE 141 principles of marketing आप इनको easily note down भी कर सकते हैं कर सकते हैं कर सकते हैं झाल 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 प्रिंसिपल्स अफ मार्गिटिंग के इंपॉर्टन कोशन्स कम्प्लीट होते हैं एंड यहोप आपको स्टुडेंट्स वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो से रिखाइडिंग जो भी डाउट से निशु होता है वह आप मुझे कमेंट सेक्षिन में बता सकते हैं आपको से निश वीडियो में